अगर आपको घर बनाने के लिए, plot लेने के लिए या फ्लैट लेने के लिए पैसों की ज़रूरत है तो आप home loan ले सकते हैं। होम लोन में आप दस लाख, बीस लाख, तीस लाख, पचास लाख जितने अमाउंट का चाहे लोन ले सकते हैं। और अगर ड्यूरेशन की बात करें तो होम लोन आप तीस सालों तक के लिए ले सकते हैं। होम लोन लेने के लिए आपको बैंकों के चक्कर काटने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस ऑनलाइन अप्लाई करना है और उनसठ मिनट्स के अंदर अंदर आपको पता चल जाएगा कि कौन सा बैंक आपको कितने अमाउंट तक का होम लोन दे सकता है। इसके बाद आप उसी बैंक की ब्रांच में डॉक्यूमेंट्स जमा करके होम लोन ले सकते हैं। सो आज के इस वीडियो में मैं आपको होम लोन ऑनलाइन अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस दिखाने वाला हूं, तो चलिए शुरू करते हैं। अपने ब्राउजर में आपको टाइप करना होगा P S B loans in fifty nine minutes dot com. इसके बाद आपको यहाँ रजिस्टर पर क्लिक करके एक अकाउंट क्रिएट कर लेना है, जिसके लिए आप यहाँ पर अपना नाम डालेंगे, ईमेल आईडी डालेंगे, मोबाइल नंबर डालेंगे, गेट ओ टी पी पर क्लिक करेंगे, आपके पास जो ओ टी पी आएगा वो यहाँ डालेंगे। इसके बाद टर्म्स को एक्सेप्ट करेंगे और प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है, यहाँ पर आप पासवर्ड टाइप करेंगे और यहाँ पर दोबारा टाइप करेंगे। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएंगे, आपको बिजनेस लोन चाहिए या होम लोन, ऑटो लोन चाहिए। बिजनेस लोन में आपको मुद्रा लोन और एम एस एम ई लोन मिलेगा, लेकिन अगर आपको होम लोन चाहिए तो आप यहाँ होम लोन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने कुछ ऑप्शंस आ जाएंगे। आपके केस में जो सही है आप उनको टिक करेंगे। जैसे कि अगर आप इंडिविजुअली अप्लाई कर रहे हैं तो आप इसको टिक करेंगे, अगर आपने I T R file किया है तो आप इसको भी टिक करेंगे, और अगर आपके पास सैलरी, सेविंग या करंट अकाउंट है और उसका पिछले छह महीनों का बैंक स्टेटमेंट अवेलेबल है तो आप इसको भी टिक करेंगे, और अगर आप किसी बैंक के डिफॉल्टर नहीं है तो आप इसको भी टिक करेंगे। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको इनकम टैक्स रिटर्न और अपने बैंक का स्टेटमेंट अपलोड करना होगा। इनकम टैक्स रिटर्न आपको कैसे डाउनलोड करना है मैं आपको दिखा देता हूं। आपको आना होगा इनकम टैक्स रिटर्न की वेबसाइट पर, अपना पैन कार्ड नंबर और पासवर्ड डालकर कैप्चा फिल करेंगे और लॉगिन करेंगे। इसके बाद आपको जाना होगा my account में, view e filed return forms पर क्लिक करेंगे। यहां पर आपको चूज कर लेना है इनकम टैक्स रिटर्न, सबमिट करेंगे, एक्नॉलेजमेंट नंबर पर क्लिक करेंगे। यहां पर आपको एक्स एम एल का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड हो जाएगा। वापस से आप यहां पर आएंगे, इनकम टैक्स रिटर्न पर क्लिक करेंगे। यहां पर आप तीन सालों का I T R upload कर सकते हैं, लेकिन नाइनटीन ट्वेंटी का I T R upload करना मैंडेटरी है, तो आप यहां चूज फाइल पर क्लिक करेंगे। जहां पर भी डाउनलोड करके एक्स एम एल फाइल रखी हुई है सिलेक्ट करेंगे और ओपन कर देंगे। अगर आप I T R file नहीं करते तो आप यहां डिक्लेयर your income manually पर क्लिक करके अपनी इनकम को मैनुअली डिक्लेयर करेंगे।
लेकिन इस केस में आपकी इनकम ढाई लाख रुपए पर ईयर से कम होनी चाहिए। चलिए, हमने I T R file किया है तो हम यहाँ पर इसको अपलोड करेंगे और प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद बैंक स्टेटमेंट अपलोड करेंगे। ये आप अपने इंटरनेट बैंकिंग से पहले ही डाउनलोड करके रख लीजिए। यहाँ क्लिक करेंगे, बैंक चूज करेंगे, किस बैंक का स्टेटमेंट आप अपलोड कर रहे हैं। इसके बाद मंथ चूज करेंगे, किस मंथ से है और किस ईयर से है। इसके बाद अपलोड बैंक स्टेटमेंट पर क्लिक करेंगे। जहां पर भी बैंक स्टेटमेंट रखा हुआ है उसको सिलेक्ट करके ओपन करेंगे। अगर उसमें पासवर्ड लगा हुआ है तो आप यहां पासवर्ड डालेंगे। क्या ये आपका सैलरी अकाउंट है? अगर है तो यस करेंगे, वरना नो करेंगे। इसके बाद सबमिट पर क्लिक कर देंगे। बैंक स्टेटमेंट अपलोड हो गया है। इसके बाद प्रोसीड करेंगे। यस, I T R और बैंक स्टेटमेंट दोनों अपलोड करने के बाद आपको प्रोसीड करना होगा। अब आपको बेसिक इंफॉर्मेशन फिल करनी होगी, जिसके लिए आप यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप टाइटल चूज कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर फर्स्ट नेम, मिडल नेम और लास्ट नेम डालेंगे। यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, जो कि आप कैलेंडर से चूज कर लेंगे। आपका पैन कार्ड नंबर यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद जेंडर चूज करेंगे। यहाँ पर आप कैटेगरी चूज करेंगे। इसके बाद नीचे यहाँ पर आपको एक मोबाइल नंबर डालना है और एक Email आईडी डालनी है। यहाँ पर फादर नेम डालेंगे। यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन चूज करेंगे और यहाँ पर अपनी नेटवर्थ डालेंगे कि आपके पास टोटल कितना पैसा है। सारी प्रॉपर्टीज और सब कुछ जोड़कर जितना भी पैसा आपके पास है आप यहाँ पर टाइप कर देंगे। इसके बाद नेशनैलिटी चूज करेंगे। नीचे यहाँ पर डिपेंडेंट चूज कर लेंगे, आपके ऊपर कितने लोग डिपेंड है, और मैरिटल स्टेटस आप यहाँ से चूज कर लेंगे। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स फिल करनी होगी, इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट टाइप चूज करेंगे, आपको सैलरी मिलती है, सेल्फ एम्प्लॉयड बिजनेसमैन है या सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल है या फिर आप खेती करते हैं। चलिए हम सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल चूज करेंगे। टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में अदर चूज कर लेंगे। नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन एम्प्लॉयर यहाँ पर डाल देंगे। एम्प्लॉयमेंट स्टेटस चूज कर लेंगे, रेगुलर है। डेजिग्नेशन यहाँ से चूज कर लेंगे, self employed. Mode of salary यहाँ पर चूज करेंगे, चेक में मिलती है, कैश में या डायरेक्ट बैंक अकाउंट में। इसके बाद आपको यहाँ पर ग्रॉस मंथली इनकम डालनी होगी कि आपकी टोटल मंथली इनकम कितनी है। इसके बाद यहाँ पर नेट मंथली इनकम डालेंगे कि उसमें से खर्चे कट होने के बाद आपको नेट मंथली इनकम कितनी मिलती है। ऑपरेटिंग बिजनेस सिंस यहाँ पर आप चूज करेंगे, आप ये बिजनेस कब से कर रहे हैं, यहाँ पर मंथ चूज कर लेंगे। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको कॉन्टेक्ट इंफॉर्मेशन फिल करनी होगी, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप अपना हाउस नंबर डालेंगे, स्ट्रीट नेम डालेंगे, लैंडमार्क डालेंगे, कंट्री चूज कर लेंगे, स्टेट और इसके बाद सिटी चूज कर लेंगे। यहाँ पर पिन कोड डालेंगे और यहाँ पर आप विलेज टाउन चूज कर लेंगे। डिस्ट्रिक्ट आ गई है, यहाँ पर सब डिस्ट्रिक्ट आ जाएगी। इसके बाद टाइप ऑफ रेजिडेंस आप चूज कर लेंगे, आपका अपना है, वाइफ का है या रेंट पर रहते हैं या फिर पेरेंट का है, तो हम यहाँ पर अपना चूज करेंगे।
कब से आप इस एड्रेस पर रह रहे हैं आप यहाँ पर चूज कर लेंगे मंथ और यहाँ पर आप चूज कर लेंगे ईयर। क्या आपके घर पर कोई लोन चल रहा है तो इसको हम नो कर देंगे। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने टर्म और कंडीशंस आ जाएगी, आप इन सबको रीड करेंगे और यहाँ पर एग्री करेंगे, एग्री पर क्लिक करेंगे। आपके पहले से जितने भी लोन चल रहे हैं वो सब आपके सामने आ जाएंगे। आपको जस्ट यहाँ पर चूज कर लेना है ये किस तरह का लोन है। तो मेरे पास क्रेडिट कार्ड है, लेंडर में चूज कर लूंगा H D F C bank. एक यहाँ पर ये चल रहा है तो ये भी क्रेडिट कार्ड है, इसमें भी लेंडर में हम बैंक चूज कर लेंगे। तो जितने भी आपने पहले से लोन लिए हुए हैं वो सब आपके सामने यहाँ पर आ जाएंगे। अगर कोई यहाँ पर नहीं आ रहा है तो आप ऐड पर क्लिक करके उसको यहाँ पर ऐड कर देंगे। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। आपकी पर्सनल डिटेल्स कंप्लीट हो चुकी है, आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। आपका प्रोफाइल रेडी हो चुका है। इसके बाद आपको चूज करना होगा कि किस तरह का लोन आपको चाहिए। जैसे कि यहाँ से आप पर्सनल लोन ले सकते हैं, लेकिन अभी ये शुरू नहीं हुआ है। आप home loan ले सकते हैं या आप ऑटो लोन भी ले सकते हैं। जैसे कि अगर आपको home loan लेना है तो आप यहाँ अप्लाई now पर क्लिक करेंगे। मैंने पहले ही इस पर home loan अप्लाई कर दिया है जिसमें बीस लाख रुपए का home loan अप्रूव हो गया है, इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है कि आप पर्सनल लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप एक पैन कार्ड पर एक ही बार home loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपको यहाँ अप्लाई now पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने एप्लीकेंट आ जाएगा। अगर आप चाहें तो कोई को एप्लीकेंट भी अपने साथ में ऐड कर सकते हैं, जैसे कि आप अपनी वाइफ को, अपने भाई को, फादर को, मदर को ऐड कर सकते हैं इस लोन में। इसके बाद आगे आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आपको फिल करना होगा आपको कितना लोन अमाउंट चाहिए, कितने टाइम के लिए चाहिए और आप ई एम आई कैसे पे करेंगे। इसके बाद नीचे आपको चूज कर लेना होगा कि आपको ये लोन किस पर्पज से चाहिए, जैसे कि आप किस तरह की प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हैं, फ्लैट है, प्लॉट है या फिर अंडर कंस्ट्रक्शन है। ये सारी डिटेल्स फिल करके आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने बैंक्स की एक लिस्ट आ जाएगी जो आपको होम लोन प्रोवाइड कर सकते हैं। उसमें अमाउंट भी लिखा हुआ होगा कि कौन सा बैंक आपको कितना अमाउंट दे सकता है और साथ ही इंटरेस्ट रेट भी लिखा हुआ होगा और आपको कितनी ई एम आई देनी होगी ये भी लिखा हुआ होगा। जिस बैंक से भी आपको लोन लेना है आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको ब्रांच चूज कर लेनी है, किस ब्रांच से आपको लोन लेना है। इसमें आप सिटी का नाम चूज करेंगे, आपके सामने ब्रांच आ जाएगी। आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने फाइनल लेटर आ जाएगा कि आपका लोन अप्रूव हो गया है। इसके बाद आपके पास एक ईमेल भी आ जाएगा, जैसे कि मेरे पास आया है, मैं आपको दिखा देता हूं। इस तरह से आपको एक ईमेल मिल जाएगा। इसमें आपको टू अटैचमेंट्स देखने को मिलेंगे। एक है प्रिंसिपल लेटर, इसको आप ओपन करेंगे तो आप देख सकते हैं कॉन्ग्रेचुलेशंस, ये एक अप्रूवल लेटर है, बीस लाख रुपए का लोन है, इंटरेस्ट रेट है seven point fifteen percent, ten years के लिए है और ये ई एम आई है। साथ ही यहाँ पर प्रोसेसिंग फीस भी दी गई है। एक और अटैचमेंट आपको मिलेगा, इसको आप ओपन करेंगे तो इसमें आप डॉक्यूमेंट्स की एक लिस्ट देख सकते हैं कि आपको लोन लेने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स ब्रांच में जमा करने होंगे। के वाई सी के लिए आपको PAN card, passport, voter I D card, driving licence, इनमें से कोई एक डॉक्यूमेंट देना होगा।
इनकम में अगर आपको सैलरी मिलती है तो आपको करंट पे स्लिप या फॉर्म सिक्सटीन या I T R देना होगा, या फिर आप अपने बैंक का पिछले छः महीनों का स्टेटमेंट भी दे सकते हैं। और अगर आप बिजनेस करते हैं तो आपको I T R देना होगा पिछले तीन सालों का, या फिर आपको बैलेंस शीट देनी होगी। इसके अलावा आपको प्रॉपर्टी से जुड़े कुछ डॉक्यूमेंट्स देने होंगे। जो भी प्रॉपर्टी आप परचेज कर रहे हैं उसका या तो आप एग्रीमेंट टू सेल दे सकते हैं, या फिर आप कंस्ट्रक्शन एग्रीमेंट दे सकते हैं, या फिर आप रेरा रजिस्ट्रेशन नंबर दे सकते हैं, या फिर आप कॉस्ट ब्रेकअप दे सकते हैं। तो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस दिए गए हैं। ये डॉक्यूमेंट्स आपको जमा करने होंगे अपनी ब्रांच में जहाँ से आप लोन लेना चाहते हैं। और इसके बाद ये लोन अमाउंट जितना भी पास हुआ है आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो होम लोन लेने के लिए पहले आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। आपके सामने बैंकों की एक लिस्ट आ जाएगी कि कौन सा बैंक आपको कितने अमाउंट का लोन दे सकता है। इसके बाद आपको किसी भी एक बैंक की ब्रांच चूज करनी है और उस ब्रांच में आपको अपने डॉक्यूमेंट्स जमा कर देने हैं जो कि लिस्ट में दिए गए हैं। आपका जो भी अमाउंट पास होता है वो आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा, जिसको आप ई एम आई के थ्रू हर महीने पे कर सकते हैं। सो I hope कि वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, और अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन है तो आप नीचे कॉमेंट करके पूछ सकते हैं।